भगवान कृष्ण का गीता में उद्धोष है कि परित्णाई साधूनाम विनाशाई चदुस्कृताम धर्म संस्थापनार्थाई संभवामी युगे युगे यदा यदा ही धर्मस ग्रानिर्भवत इभारत अभित्थारम अधर्मस सतदात मैंनम सरजाम हैं भगवान कृष्ण का जो गीता में उद्धोष है शिर्मत भागवत के बार में इसकंद में उल्लेखित है कि जब धर्ती पर धरा पर पाप बढ़ जाएगा अधर्म बढ़ जाएगा तो उस अधर्म का नाश करने के लिए धर्म की पुरस्थापना करने के लिए भगवान हर युग में आया है और हर युग में आएगा इसलिए संस्क्रत का श्लोक श्रीमत भागवत में संभल ग्राम मुखस्थ रहम्नस्स महत्मना भवने विश्णु यश्थ कल की प्रादूर भविश्थि इसका मतलब है कि भगवान त्रेता में राम के रूप में आयोध्या में द्वापर में कृष्ण के रूप में मतुरा में आये और भगवान कल युग में श्री कल की निश्कलंक के रूप में इसी धरा पर अवतरित होंगे मान्ये प्रधान मंत्री जी महोदे भगवान जहां आता है वो धरा धाम बन जाती है अयोध्या में जितना काम भगवान का आपके हाथ से हुआ ये ऐसा संयोग है जो सनातन धर्म और इस राष्ट की इस धजा को पूरे विश्व में फैलाने का काम फैराने का काम भारत की संस्कृति जो वसुधैव कुटमकम और विश्व बंधूत का संदेश देती है उसको पूरी दुनिया में पहुंचाने का काम अगर आज कोई कर रहा है वो भारत के यशश्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी कर रहे हैं माननिये प्रधानमंत्री महोदे ये एक और अधुत संयोग है कि भगवान राम के सारे काज आपके करकमलो दौरा हुए हैं और आज का ये दिन ये शुबगड़ी जिसे देखने के लिए कितनी ही आँखें जो बंद हो गई ये शुबगड़ी जिसका सपना हमारी कितनी माताओं बेहनों ने देखा और मानिये प्रधानमंत्री जी ये आज सपना साकार हो रहा है क्योंके श्रीकल की धाम की पावन धर्ती पे आपके चरण पड़े हैं हम आपका स्वागत करते हैं हम आपका वंदन करते हैं हम आपका विनदन करते हैं मैं अपनी वाणी को विराम देने से पहले एक बाद जरूर कहना चाहता हूं, ये कल की धाम, शिकल की धाम, जहां भगवान आएगा, आज श्री कल की धाम की आधार शिला माननिये प्रधान मंत्री जी के करकमलो द्वारा इस्थापित हो चुकी है, अब वो दिन दूर नहीं ह है, जब भारत में रामराजी की पुरस्थापनास होने का समय आ चुका है, एक बात कहते हुए, अपनी वाणी को विराम दूँगा, जब मैं प्रधान मंत्री जी को अमंत्रित करने गया था, तो मुझे नहीं लग रहा था, के प्रधान मंत्री जी मेरे निमंत्रण को स्विकार कर रहेंगे, लेकिन आप सब संतों के आश्चिर्वाद से, तमाम लाखो करोडो भक्तों की प्रार्थनाओं से, माननीय प्रधानमंत्री जी ने मेरे निमंत्रन को सुविकार किया माननीय प्रधानमंत्री जी महोदे जब आपकी तरफ से एक ट्वीट आया तो सारे देश के लोग, सारी देश की मीडिया मुझसे लगातार पंद्रा दिन ये पूछती रही कि क्या प्रधानमंत्री जी आएंगे मेरे पास कोई उत्तर ना था लेकिन एक उत्तर था उन्होंने पूछा क्या उन्होंने कुछ लिखे दिया है मेरे पास आपका लिखा हुआ कोई पत्र नहीं था मैंने उस उत्तर में सिर्फ इतना कहा जैसे शवरी को विश्वास था के राम आएंगे जैसे विदुर को विश्वास था के क्रश्न आएंगे जैसे हमारी आस्था का आधार है के कलकी आएंगे वैसे ही आचार प्रमोद किश्वास था के नरंद्र मोदी जी अपनी बात के पक्ये हैं अपना वचन निभाएंगे मान्ये प्रधान मंत्री जी महोदे भगवान क्रश्न के ज्ञान योग कर्म योग भक्ती योग अगर हम तीनों को एक साथ रखके एक साथ रखके जब हम इवेजन करते हैं तो भगवान क्रश्न के भक्ती योग कर्म योग और ज्यान योग जब तीनों एक जगे मिलते हैं तो एक तस्वीर बनती है और वो तस्वीर भारत के प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी की बनती है